नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Kaushalya's Desi Kitchen में हार्दिक स्वागत है। आज एक ज़बरदस्त रेसिपी लेकर आई हूँ पिज़्ज़ा बनाने की। बिना ओवन के हम घर में आसानी से बहुत ही कम खर्चों में और बहुत ही कम समय में हम बहुत ही ज़्यादा टेस्टी पिज़्ज़ा बना सकते हैं। इसके लिए हमें चाहिए 300 ग्राम मैदा, आधे कप पानी गुनगुना, और यहाँ पर हमने लिया है ड्राई ईस्ट एक्टिव, लाल वाला शिमला मिर्च, पीला वाला शिमला मिर्च, हरे वाला और पनीर, प्याज कटा हुआ, स्वीट कॉर्न, टमाटर। अब हम पहले गुनगुना पानी डाल देंगे एक बर्तन में और इसमें डाल देंगे एक चम्मच चीनी, एक टीस्पून मैदा। अब इसे हम पहले मिक्स कर लेंगे। मिक्स कर लिया हमने। अब इसके बाद हम डालेंगे, यहाँ पर मैंने ड्राई ईस्ट एक्टिव डाला है, तो यहाँ पर मैंने दो पिज़्ज़ा के लिए लिया है तीन टीस्पून। ये देखिए हमने तीन टीस्पून डाला है। अब इसे हम मिला लेंगे। अब जैसे ही हम इसे मिलाकर बीस मिनट के लिए रखेंगे और बीस मिनट के बाद हम देखेंगे कि साबुन का झाग जैसा नहीं बन रहा है, तो हम बाकी चीज़ें को नहीं डालेंगे, यानी कि हमारा जो एक्टिव है वो एक्टिव नहीं हुआ है। तो ये देखिए हमने, ये देखिए हमारा बिल्कुल साबुन का झाग जैसा बन चुका है। ये हमारा जो इष्ट है जो अच्छा है। तो इसमें हम बारीकी की चीज़ें डाल सकते हैं। देख सकते हैं कैसे झाग बना है। पहले हम मैदा को डाल देंगे और इसके साथ ही हम डाल देंगे नमक। नमक डालने के बाद इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे रेसिपी को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें कि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाएगा। इसे हमें अच्छे से मिलाना है। दोस्तों अगर आपने हमारा लच्छा पराठा बनाने का रेसिपी नहीं देखा है तो आई बटन पर उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। देख सकते हैं किस तरह हमने मिक्स किया है इसे अच्छे से। दोस्तों आप हमारे हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं और फेसबुक में भी फॉलो कर सकते हैं। इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे, एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। इसे हम बहुत ही मुलायम और सॉफ्ट डो लगाना है। टाइट बिल्कुल नहीं होना चाहिए हमारा डो। पिज़्ज़ा का डो कभी भी टाइट नहीं बनाया जाता है। तो ये देखिए हमें किस तरह से बनाना है। आप देख सकते हैं कि इसका डो जो है बिल्कुल चिपचिपा है। इसी तरह से हमें बनाना है। तो चलिए इसको हमने मिला लिया है। अब हम एक थाली लेंगे और इस थाली में बाकी को प्रोसेस को हम पूरा करेंगे। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है। यहाँ पर मैंने रिफाइन ऑयल डाला है। अब इस तरह से हम हाथों पर भी थोड़ा ऑयल लेंगे कि जो मैदा हमने साना है पिज़्ज़ा के लिए वो बिल्कुल हमारे हाथों में चिपके नहीं। एक हाथ से हम दबाएंगे और एक हाथ से ऐसे मसल मसल कर हम इस प्रोसेस को पूरा करेंगे। ये देखिए इस प्रोसेस को कुछ देर तक हम 10 से 12 बार हम इसी तरह से करेंगे, तब हम जो ये देखिए अच्छे से ये जो ढेला भी कहीं नहीं रहेगा इस तरह से सानने से, और बिल्कुल मुलायम और सॉफ्ट हमारा डो लगेगा। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट और कितना मुलायम है ये। अब हम इसे इस तरह से फोल्ड कर देंगे। देख सकते हैं किस तरह से हमने फोल्ड किया है। इस तरह से फोल्ड करने के बाद इसके ऊपर हम ऑयल लगा देंगे। ये देखिए हमने फोल्ड कर लिया है, इसके ऊपर से ऑयल लगा लेंगे और जिस बर्तन में हमने पहले साना था उसी में हम थोड़ा ऑयल लगा लेंगे और इसे हम इसी में रख देंगे। तो ये देखिए हमने ऑयल लगा लिया है और इसी में हम रख देंगे पिज़्ज़ा का डो। और ये देखिए अब हम इससे एक प्लास्टिक लेंगे और इसमें हम इसे कवर कर देंगे और इसके बाद हम एक थाली से भी तोप देंगे, यानी कि ढक देंगे और इसे हम दो घंटे के लिए ढक देंगे। देखेंगे दो घंटे में ये डबल हो जाएगा। तो चलिए चेक कर लेते हैं। दो घंटा हमारा पूरा हो चुका है और ये देखिए बिल्कुल डबल हो चुका है फूल कर। देख सकते हैं कि अच्छे से ये फूल चुका है। अब हम इसे इस तरह से पंज मारेंगे और ये देखिए सारा हवा निकल चुका है। हाथ में हम थोड़ा सा ऑयल भी लगा लेंगे कि इस तरह से मैदा हमारे हाथ में चिपके नहीं। ये देखिए इस तरह से हम अब देख सकते हैं कितना सॉफ्ट है ये, कितना नरम मुलायम है। हाथ में तेल लगाने के बाद ये बिल्कुल नहीं चिपकेगा। अब ये देखिए इस तरह से हम इस प्रोसेस को पाँच से छः बार करेंगे और ये रेडी हो चुका है। अब हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। तेल लगाने के बाद इस हम मैदा को दो भाग में बांट देंगे, क्योंकि मैंने 300 ग्राम मैदा लिया है दो पिज़्ज़ा बनाने के लिए। तो ये देखिए इसे हम दो भागों में बांट देंगे। और ये देखिए फुल फैमिली के लिए आज मैं पिज़्ज़ा बना रही हूँ, तो मैं दो बड़ा बड़ा पिज़्ज़ा बनाने वाली हूँ। चलिए दो भाग में बांट देती हूँ। अब हम इसका लोई बना लेंगे। ये देखिए लोई हम बना लेंगे और थोड़े से सूखे मैदा देकर इसे बेलेंगे। ये देखिए तेल देकर बिल्कुल नहीं बेलना है, ध्यान रखें। इसे हम लोई बना लेते हैं इस तरह से। बहुत ही मुलायम है ये। अब इसे हम इस तरह से बेल लेंगे। ये देखिए बड़ा सा जैसे हम पराठा या रोटी बेलते हैं उसी तरह से मैं इसे बड़ा से बेलने वाली हूँ। और मैंने एक बड़ा थाली रखा है, उसी में मैं आज पिज़्ज़ा बनाने वाली हूँ। इसमें हम पहले सूखा मैदा डाल देंगे।
बिना ओवन का पिज़्ज़ा आसानी से घर में बन सकता है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने बेल लिया है और ये देखिए बड़ा सा पिज़्ज़ा मैंने बेला है। अब इसमें हमने थाली में रख दिया है। अब हम पहले लगाएंगे इस तरह से दाग कांटेदार चम्मच से कि पिज़्ज़ा हमारा फूले नहीं, इस तरह से छेदा कर देंगे। ये देखिए इस प्रोसेस को मैंने पूरा कर लिया। अब डालेंगे इसमें पिज़्ज़ा सॉस, भर भर के इसमें डालेंगे और इसे अच्छे से हम फैला लेंगे। ये देखिए इस तरह से चारों तरफ हमने फैला लिया है। अब इसमें डालेंगे मोज़रेला चीज़, इसमें इसको भी हम भर भर के डालेंगे, तभी जाकर पिज़्ज़ा हमारा बहुत ही ज़बरदस्त बनेगा। ये देखिए इस तरह से हम चारों तरफ फैला लेंगे। तो अब देखिए इस तरह से हम चारों तरफ इसे फैलाने के बाद इसमें हम डालेंगे शिमला मिर्च। चारों तरफ हम पहले फैला लेते हैं। यहाँ पर मैंने ढेर सारा चीज़ डाला है। लाल वाला शिमला मिर्च हम पहले लगा लेंगे। अपने पसंद का आप सब्जी इसमें लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरह से हम फैला लेंगे चारों तरफ से। और ये देखिए इस तरह से हम हरा वाला भी लगा लेंगे अच्छे से। चारों तरफ से हमें फैला लेना है। और ये देखिए इस तरह से हमने फैला दिया है। पीले वाला भी हम इसी तरह से लगा लेंगे। पीला वाला शिमला मिर्च है ये। तीनों कलर का हमने शिमला मिर्च ले लिया है। आपके पास जो भी हो उसको आप डालकर बना सकते हैं, अपने मनपसंद सब्जियों को डालकर आप बना सकते हैं पिज़्ज़ा। तो ये देखिए इस तरह से हम फैला देंगे। अब हम इसमें डालेंगे पनीर। पनीर भी मैंने ढेर सारा लिया है और पिज़्ज़ा के साथ पनीर भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। ये देखिए इस तरह से हम चारों तरफ पनीर को भी फैला लेंगे। खाली जगह हम बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे। और ये देखिए इस तरह से हम अब हम इसमें प्याज भी इसी तरह से फैला लेंगे। ये देखिए इस तरह से हम चारों तरफ इस तरह से फैला लेना है हमें अच्छे से। अब हम इसमें स्वीट कॉर्न भी डाल देंगे। यहाँ पर मैंने स्वीट कॉर्न भी डाल दिया है और फिर से हम अच्छे से डाल देंगे इसमें। और बाकी मैंने रखा है चीज़, इसे भी हम फैला लेंगे। ये देखिए मोज़रेला चीज़ लिया है हमने, इसे हमने अच्छे से भर भर कर डाला है, फैला दिया है इसे।
अब साइड साइड में इस तरह से हम दूध भी डाल देंगे। दूध हमें क्यों डालना है कि साइड से जो मार्केट का कलर होता है पिज़्ज़ा का, बिल्कुल वैसे कलर हमारे पिज़्ज़ा का साइड साइड में आएगा। यहाँ पर मैंने नमक रख दिया था गर्म होने के लिए हाई मीडियम पर पंद्रह मिनट के लिए पहले से ही। अब इसमें हम ढक्कन लगा देंगे पैंतीस मिनट के लिए, ऐसे ढक देंगे पकने के लिए। चेक कर लेते हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया कलर आया है, बहुत ही टेस्टी ये बना है। ये देखिए बिल्कुल अवन का हम घर में कैसे पिज़्ज़ा बना सकते हैं, जैसे हम केक बनाते हैं घर में। देख सकते हैं बहुत ही कम खर्चों में कैसे हमें बनाना है। परफेक्ट कलर आया है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। तो ये देखिए अब इसे हम उतार लेते हैं। अब निकाल लेंगे इसे साइड साइड से। ये देखिए हमने इस तरह से साइड साइड से निकाल लेना है और ये देखिए इसे हम पलट लेंगे। तो चलिए ये देखिए इसे हम रख लेते हैं दूसरे बर्तन में। अब ये हमने डाला है ऑर्गेनो फ्लिस और इसके बाद हम डालेंगे चिली फ्लिस। इससे बहुत ही ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है पिज़्ज़ा में। ये देखिए भर भर के डालेंगे इसमें और इसके बाद हम आपको कट करके दिखाते हैं कि कितना टेस्टी ये बना है। बिना ओवन के घर में कैसे हमने बनाया है पिज़्ज़ा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा कम खर्चों में। तो दोस्तों अगर आपको हमारा पिज़्ज़ा बनाने की रेसिपी पसंद आए तो हमारे रेसिपी को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो देख सकते हैं कितना टेस्टी हमने बनाया है और ये देखिए बच्चे खाकर खुश हो जाएंगे। फिर से मिलती हूँ एक नए रेसिपी के साथ।